यह topic book से पढ़ना चाहिए और बरहल जो ने नहीं किया कोई बात नहीं आप यह करेंगे आपके आप लोग जो है वो बुक से पढ़ेंगे यह topic और बुक के अंदर जितने भी questions हैं वो आप करेंगे अभी मैं कुछ questions definitely आपको जो है वो करवा रहा हूँ जो के इस related है past paper के questions लेकिन बरहल यह किन यह है कि आपने उन questions को भी attempt करना है जो मौजूद है book के अंदर अच्छा अब जो questions है यह question जो आपको इस वक नजर आ रहा है यह आपकी booklet के अंदर भी मौजूद है यह question आप देख सकते हैं अगर booklet आपके पास मौजूद है तो वो निकाल लीजिए यह question no. 7 जो है इसमें आपको volume of steam produced calculate करना है वेन वन स्क्रीन अजर नहीं आ रही अच्छा स्क्रीन अजर नहीं हो रही हो रही है तो question यह है कि the density of ice is 1 gram per cm3 जब हम कहते हैं 1 gram per cm3 इसका मतलब यह है कि ice का जो mass है वो 1 gram है और उसका volume 1 cm3 है और आपसे volume ice का नहीं पूछा, steam का पूछा है steam produced when 1 cm3 of ice is heated 1 cm3 ice का मतलब है 1 gram ice क्योंकि ice की density 1 gram per cm3 है यानि अगर हम 1 cm3 ice लेते हैं तो उसका mass 1 gram होगा अब examiner ने यहां पर एक चलाकी यह किये है कि आपको 1 cm3 of ice को heat करवाया है और आपको mass given नहीं है steam का या water का mass given नहीं है तो mass आपको इस 1 cm3 of ice से निकालना है और 1 cm3 of ice का जो mass होगा वो 1 gram होगा ठीक है? तो mass is 1 gram actually और यह 1 divided by 18 मैंने कर दिया है यह number of moles obtained होगा है 0.055 mole यह हमने PV इकोल टो नर्ट के फामुले के लिए N कैलकुलेट कर गिया कोई confusion इसमें है? प्रेशर आपको प्रेशर आपको प्रेशर आपको पुट करना होता है पास्कल में तो अल्टिमेटी हमें जो है वो इसको चेंज करना पड़ेगा किलो पास्कल को पास्कल में यहां यहां N की वैल्यू हमने पुट कर दी आर्क की वैल्यू पुट कर दी जोगे डेटाबुकलेट से आप लेंगे तेमपरेचर इस 596 यह माइक बन के वाप कर दें किसका माइक अन है तो 8.31 आर की वैल्यू है 596 टेमपरेचर है 101 आपको गिविन है किलो पास्कल प्रेशर और इस किलो को कनवर्ट करने के लिए पास्कल में हम 10 to the power 3 से मल्टिप्लाए करेंगे तो इसको जब आप सॉल्फ करेंगे तो आंसर जो आ रहा था वो 2.7010 to the power minus 3 आ रहा था लेकिन इसका यूनिट क्यूबिक मीटर होगा क्यूंके PV इकुल टो NRT में हम सारे SI यूनिट इस्तमाल करते है और SI यूनिट में वॉल्यूम का यूनिट जो होता है वो क्यूबिक मीटर होता है लेकिन ऑप्शन्स जो आपको गिविन थे वो DM क्यूब में गिविन थे तो DM क्यूब में ऑप्शन्स गिविन होने का मतलब यह है कि यह 10 to the power 3 से आप इसको मल्टिप्लाए करेंगे आपका मीटर क्यूब में आएगा जहां 10 to the power minus 3 है अब आप इस मीटर क्यूब को DM क्यूब में convert करेंगे और इसे मल्टिप्लाए करेंगे by 10 to the power 3 तो answer 2.70 और nearest जो है वो 2.67 है तो correct answer will be C 7 का correct answer C होगा hopefully आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी अच्छा अब question number 12 आप देखिए it is another way to ask question के आपको examiner expression दे रहा है जिसमें values put की वही है और आपको correct expression select करना है के what is the relative molecular mass of gas MR का formula मैंने पिछली class में drive करवाया था MRT upon PV है अब यहां gas का mass given है 0.1 gram अब आप देखें 0.1, 0.1, 0.1 सब में common है यहीं के mass common है 8.31, 8.31, 8.31, 8.31 R की value सब में common है लेकिन यहां temperature की जो value है दो जगों पर 27 है दो जगों पर 300 है हमें पता है कि हम temperature हमेशा Kelvin scale में put करते हैं तो 27 plus 273 answer will be 300 तो इसका मतब है कि option B यह option D correct हो सकते हैं और इसके बाद next volume 83.1 cm3 given है जबके हमें volume put करना होता है cubic meter में तो 83.1 तो आप put नहीं कर सकते हैं इसका मतबद यह है कि correct answer will be 83.10 to the power minus 6 तो इसका जो correct answer है वो D है volume की जगा पुट करेंगे 83.1 into 10 to the power minus 6 10 to the power minus 6 इसलिए कि 1 cubic meter is equal to 10 to the power 6 cm3 के तो 1 cm3 is equal to 10 to the power minus 6 meter cube के यह equivalent होता है तो आप जब cm3 को meter cube में convert करते हैं तो 10 to the power minus 6 से multiply करते हैं तो यह हमारा correct answer हो गया that will be answer D option D hopefully आपको बात समझ में आ गई होगी игрat करते हैं तो 9T यहां आपको जारिक मोल्स गिवन है वॉल्यूम गिवन है 3DMQ और टेंपरेचर गिवन है 273 और कैलकुलेट आपको प्रेशर करना है तो अब आप देखिए कि पॉम्मूला जो आपका है वो है PV is equal to NRT और PV is equal to NRT में आपने कैलकुलेट करना है प्रेशर तो यह बन जाएगा NRT upon V अब हमें देखना है कि उसके हिसाब से कौन सा एक्सप्रेशन ठीक है N की जगा 1.6 10 to the power minus 3 सब में मौझूद है R की वैल्यू सब में मौझूद है लेकिन जो टेंप्रेशर है वो 273 degree centigrade है तो हमें इसे convert करना है into Kelvin और Kelvin में convert करने के लिए 273 plus 273 ठीक है आप 273 add करेंगे तो B और D में से कोई एक answer हो सकता है उसके बाद volume volume आपको given है 3 DMQ इसको meter cube में convert करना है तो इससे आप multiply करेंगे 10 to the power minus 3 से क्योंके 1 cubic meter is equal to 10 to the power 3 DMQ तो 1 DMQ is equal to 10 to the power minus 3 cubic meter तो volume जो होगा वो 10 to the power minus 3 cubic meter होगा तो इस दूर्ट में correct answer will be D जिसमें हमने temperature में 273 add कर दिया है और volume को convert कर दिया है into meter cube जिससे हमने multiply किया है 10 to the power minus 3 से ओफुली मेरी बात clear हो गई होगी अच्छा जी अब जो है वो इसके इलावा यस यह एक और question है question number 22 और question number 22 अब आप खुद solve करेंगे और मुझे बताएंगे कि इसका correct answer क्या होना चाहिए question number 22 में आपको mass given है 0.56 gram of ethane अब यहां expression given नहीं है वैल्यू कैल्कुलेट करनी है ethane c2h6 है नहीं इतेन c2h4 ethane is c2h4 तो आपको question में mass given है ethane c2h4 है आप इसका MR कैल्कुलेट करेंगे और फिर mass upon MR से आप मोल कैल्कुलेट कर लेंगे इसी तरह से pressure आपको किलो पास्कल में given है आप इसे पास्कल में convert करेंगे simply multiply by 10 to the power 3 temperature जो है वो 30 है 30 में आप 273 add करेंगे तो 30 में जब आप 273 add करेंगे 300 यह हो जाएगा 303 Kelvin और next आपको volume calculate करना है लेकिन जो volume आएगा वो आएगा meter cube में volume जो आप calculate करेंगे यहाँ पर वो meter cube में आएगा और meter cube से आपको convert करना पड़ेगा उसको cm cube में और cm cube में convert करने के लिए 10 to the power 6 से multiply करेंगे क्योंकि 1 cubic meter is equal to 10 to the power 6 cubic centimeter majority answers आ रहा है और वो भी आ रहा है बाकी लोग भी देख लें जी majority ने B किया इसका मतब है कि answer B is correct इस दिरा देखे 24 आप कर लीजेगा मैं अगला question जो आपको करवा रहा हूं वो ये question है question number 26 ये इसलिए करवा रहा हूं कि इसमें मुक्तलिफ बात ये है कि यहां आप से mass calculate करवाया गया है तो different type of questions है कहीं mass कहीं MR पूछ रहे हैं तो कहीं प्रेशर निकलवा रहे हैं कहीं volume निकलवा रहे हैं लेकिन हर case में आप देखें कि आपको जो value मिल रही है वो इसी type की मिल रही है अच्छा जी बारहल आप 26 पर आजाईए question number 26 में ammonia 40 degree centigrade pressure 95 kilo pascal तो एक top 40 में 273 add करेंगे kelvin में convert करेंगे और pressure में 10 to the power 3 से multiply करेंगे pascal में convert करेंगे volume measured जो होगा वो cubic meter होगा ठीक है वो already cubic meter में given है और आपको sample का mass calculate करना है और इसके लिए MR आपको given है और MR जो है वो 17 है इसलिए कि ammonia का MR जो है वो 17 होगा तो वैसे हमारा formula जो है वो है PV is equal to MRT upon MR अब M निकालना है तो M निकालने के लिए mass निकालने के लिए हो जाएगा PV MR upon RT तो अब आप pressure में put करेंगे प्रेशर जो है 95 10 to the power 3 इसके बाद volume जो है वो 4.32 10 to the power minus 5 यह cubic meter में already तो इसे हमें convert करनी की जरूरत नहीं है उसके बाद MR ammonia का 17 है जो हम calculate कर सकते हैं नेक्स्ट आर की value 8.31 fixed है और 273 में आपने 40 add कर दिया तो यह हो जाएगा 313 यह अब आप mass calculate कर लीजिए answer जो भी आएगा वो grams में आएगा तो आपके सामने है तो आप देखें कोई बहुत जादा मुश्किल क्वेस्टन नहीं है इसमें ज्यादातर क्वेस्टन ऐसे हैं कि आप PV is equal to NRT के formula को अगर जहन में रखेंगे तो उसी में से कही ना कहीं कोई ना कोई चीज जो है वो find हो जाएगी और उसी से related कोई ना कोई question different type of questions महजूद है सर्व मुझे उसका भी पूछना है कुछ सवाल chemical bonding के जी पहले से complete करा दो फिर chemical bonding के पास से पर सब्सक्राइगा ठीक है सर्थी अच्छा यह देखिए मैं question आव और mark करवा रहा हूं question 34 आप करके देखिएगा question 34 जो है यह उसी तरह से होगा जैसे मैंने आपको P1 V1 वाले formula से करवाया था लेकिन इसमें कोई थोड़ी सी और story बार इसका पढ़िएगा और question number 36, question number 37, question number 38 यह सारे देखें एक ही type के questions हैं यह अभी मैं आपको जो करवा रहा हूं वो question number 42 करवा रहा हूं और यह जैसे मैंने एक example आपको दी थी कि ऐसा भी question आ सकता है कि जहां examiner आपसे पूछे कि यह what could be the identity of the gas अब अगर आपको identity of the gas में चार options given हैं तो identity of the gas निकालने के लिए आपको इस gas का AR या MR चाहिए लेकिन यह argon, helium, krypton और neon आपको पता हैं यह चारो noble gases हैं और noble gases diatomic molecule नहीं होते हैं वो monoatomic gases होती हैं लेहादा यहाँ पर पहले आप इसका MR यानि AR find out करेंगे और उसके लिए वही MR वाला formula apply होगा कि MR is equal to MR किसके equivalent था MRT over PV MRT upon PV यह formula आपको याद होना चाहिए क्योंकि एक और question भी है जिसमें उसने direct formula पूछा है तो यह MR या AR जो भी आपको निकालना हो formula यही रहेगा mass 0.65 given है R की value 8.31 fixed जाए temperature 300 Kelvin में direct given है तो direct put कर दिया इसके लावा volume 400 10 to the power minus 6 यह volume आपको convert करना पड़ेगा और इसके बाद जो है वो 101 10 to the power 3 क्योंकि किलो पास्कल को आपको पास्कल में convert करना होगा यह है overall calculation अब आपने calculate किया तो 40 आ गया अब आप periodic table में देखेंगे कि 40 इन चारों में से किसका AR है तो 40 जो है वो argon का AR मिलेगा इसका मतब यह है कि correct answer will be argon तो question इस pattern पर भी आ सकता है जहां examiner आपको जो है वो इस तरह की बात करेगा hopefully आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी छिए च्वारा लब आप इसके जो बाकी questions हैं वो आप try कीजिएगा एक question में यहां पर आपको और करवा रहा हूँ यह question थोड़ा सा मुक्तलिफ तो नहीं है लेकिन normally इस question में instrument गलतियां कर जाते हैं यह जरा मैं आपको बताता हूँ कि इसमें क्या कहानी है यह structured question है यह मैं बताता हूँ अभी आपको इसमें आपको पहले तो दो assumptions लिखने हैं kinetic theory के as applied to an inert gas और मैंने आपको कहा था कि दो assumptions वो common assumptions हैं कि there is no attractive force present among gas molecule और volume of gas molecule is negligible as compared to volume of gas container वोई भी दो आप statement लिख सकते हैं जो inert gas में लेकिन वो मैंने कहा था कि ज्यादा frequently जो लिखे जाते हैं वो यह दो है अच्छा जी अगला सवाल है कि how many atoms of argon present in one mole of a gas किकने atom होंगे 6.02 इस पॉइंट जीज का हम लेते हैं तो वन मोल के अंदर particle का नंबर 6.02 10 to the power 23 atoms होंगे next you are to calculate the percentage of the volume occupied by the atom themselves in one mole of argon at room temperature and pressure आपको volume का percentage निकालना है कि एक atom जो है वो कितने percent volume occupy करता है by the atoms sorry by the atoms है कि one mole atom जो है वो कितना volume occupy करते है itself वो calculate करने के लिए use the data from data booklet to calculate the volume of one atom of argon और ये volume का formula नो ने आपको दे दिया है 4 by 3 pi r cube pi की value 3.14 दी है और r जो है ये atomic radius है r is atomic radius और ये atomic radius आपको data booklet में मिलेगा किसका atomic radius चाहिए हमें चाहिए उसका जो gas जिसकी हम बात कर रहे है that is argon अब आपका काम ये है कि आप data booklet निकाले booklet में मौझूद है data booklet उस data booklet पेज है जहां पर atomic radius का data given है और आप उस atomic radius के data से related जो भी value है वो मुझे बताईए 4 by 3, pi की value 3.14 है इंटू जीरो पॉइंट वन नाइन जिरो यह जिरो पॉइंट वन नाइन जिरो जो है इसका unit क्या है इसे आप मल्टिप्लाइ करेंगे बाइ 10 to the power नेनो मीटर को मीटर में convert करने के लिए माइनस नाइन से आप मल्टिप्लाइ करेंगे अलेव यहीं कड़ावा यहीं से फून किया हुसते हैं अच्छा दी तो यह 10 to the power माइनस नाइन से इसलिए मल्टिप्लाइ किया है ताकि नैनो मीटर मीटर में convert हो जाब आप कहेंगे मीटर में क्यों convert करना है तो उसका reason यह है कि आपको पता है कि जो standard volume का unit होता है वो meter cube होता है तो आपको आगे volume calculate करना है तो volume calculate करने के लिए आप जो यहां पर put करेंगे वो और देखें दूसरी बात है कि r का cube कर रहे है तो यह आप meter put करेंगे तो यह meter cube आएगा वरना फिर dm cube में volume आएगा या फिर जो है वो मतलब depend करेगा कि आप कौन सा unit put कर रहे है तो नैनो मीटर से meter में convert करना असान है यह नैनो का मतलब 10 to the power minus 9 है परालब आपकर answer मुझे बता दें calculate करके क्या आ रहा है यह volume of one atom of argon है 2.87 अच्छान आपका अच्छान आपका सब्सक्रिण यह यह कर दो यह माइनस ट्विंटीनाइन क्यूबिक मीटर यह एक एक एकम का वॉल्यूम है यह जहिन में रखेगा यह वन मोल एकम का वॉल्यूम नहीं है यह एक एकम आर्गॉन का वॉल्यूम है यह पार्ट में आप से कहा रहा है कि यूज रांसर तो C1 to calculate the volume of 1 आडुलम प्रेकर इनकी सिव एकम यह जिस्द्ग है यह लाइटम का वॉल्यूम है और आटम का वॉल्यूम है 10 to the power minus 29 और हमारे पास वन मोल में कितना एटम होते हैं 6.02 10 to the power 23 एटम्स तो इसमें कितना वॉल्यूम होगा कैलकुलेट कीजिए और बताईए ठीक है इसी कैलकुलेट कीजिए और फिर नेक्स्ट आप परसंडेज कैलकुलेट करके आंसर बताईए एक मिनिट में आ रहा हूँ कैलकुलेट कीजिए और फिर रहा हूँ झालकुलेट कीजिए और फिर फिर को सर दिस्टेक कैल झाल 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 वाल्यू बताईएगा और इस टेक दे वाल्यूम उक्यूपाइट बाइएगा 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 अब आपको बताएगा है अगर हम जब यह कहते हैं के वाल्यूम उक्यूपाइट तो volume occupied जो होगा वो 0.024 cubic meter होता है जिसका आप 24 dm cube भी कहते हैं मैं cubic meter में इसले ले रहा हूं कि यहाँ पर volume भी cubic meter में आया है हमारे पास hopefully मेरी बात समझ में आ गई होगी 1 mole किसी भी gas का जो volume occupy करता है at room temperature and pressure वो 0.024 करता है next what percentage of this volume is occupied by the atoms themselves अब देखिये इस का वॉल्यूम सवाल है 1.73 multiplied 10 to the minus 5 यह भी तो volume निकलाता और जो 0.024 यह भी volume है तो यह समझ नहीं आया है जो अलग अलग वॉल्यूम है यह उपर वाल्यूम जो है यह वन मोल अफ ऑरग एटम का जो अरिजिनल वॉल्यूम उक्युपाई करेंगे और जो हाइपोथिटिकली वन मोल अफ आइडियल गैस उक्युपाई करती है वो 0.024 मीटर क्यूब होता है तो आपके अवाज बहुत इस्ट्रेक वरें सार अवास थाही नहीं आरें क्योंकि जो है वो वन मोल का जो वॉल्यूम होता है अगर गैस आइडियल है तो हम यह कहते हैं कि वो जो कंटेनर का वॉल्यूम होता है वही वॉल्यूम वॉक्युपाई करेगी आइडियल गैस का जो कॉंसेट था वो यह था कि वॉल्यूम ऑफ गैस मॉल्यूम इस निगलेज़बल एस कंपेर्टू वॉल्यूम अफ गैस तो यहाँ पर जो है वो यह है 1.73 10 to 3 power minus 5 वो वॉल्यूम है जो ओडिजिनली पार्टिकल अक्यूपाए कर रहे हैं और यह 0.024 तो वो है जो आइडियल केस का वॉलिम है, जो हर गैस का वनमोल का होता है सेएएएएएएएएएएएएएएगी तुछ निकालनी है तो परसंटेज वॉलिम जितनी वॉक्टिपाय करेगा, कितना वॉलिम उक्टिपाय कर रहा है? divided by 0.024 into 100 यह आजाएगी percentage कि total volume जो container का है उसका कितना percent जो है वो volume occupy करेंगे gas particle percentage बताईए 0.072 0.072 percent gas volume occupy करेंगे 0.072 percent occupy करने का मतलब यह है explain how your answer to C4 justify one of your assumption in A आपने assumption A में क्या लिखा था कि volume of gas molecule is negligible तो आप यहां बताएंगे कि yes percentage is very low that means this volume is negligible सही समझ नहीं आया मुझे अगर four partners हमने divide करके आइस तरह percentage की निकाल ले है percentage तो ऐसी निकालते है नहीं निकालते है तुछी तरह है लेकिन यहां logic कौन सी लगाई है कि मैंने कोई logic निलगाई मैंने तो percentage निकाली है अगर लिए परी कौन सी परसंटेज निकली है परी कौन सा वाल्यूं की पर्संटेज यह उपर लिखा हुए percentage अगर लिखा हुए percentage अगर लिखा हुए तो यह एक question था वरहल इस तरह के और questions भी आपको मिलेंगे और overall अब आप देख लीजेगा अगर कोई इसमें आपको problem हो इससे related तो आप जो है वो इसमें आगे pv is equal to nrt के भी questions हैं देखें जैसे यह आगे given है तो जब आप solve करेंगे तो आपको बहुत सारे questions इससे related आगे paper 2 में भी मिलेंगे देखें जैसे यह नदर आ रहा है तो इस तरह से यह combined questions आपको मिलेंगे आप इनको देख लीजेगा कोई फिर अगर आपको problem हो तो मुझे next ता से बताइएगा अब मुझे बताइए chemical bonding में कौन से question का issue था question number बताइए chemical bonding में सब्सक्राइए chemical bonding में होगा थोड़ा सा इसमें issue यह है कि आपको जो ideal values given ती यह उससे लिए it should be less than 109 degree क्योंकि एक loan pair की वज़ा से जो है वो bond angle reduce होगा अच्छा अब यहां पर जो है वो 104 correct answer है अब आप कहेंगे 104 तो दो loan pair पे होता है लेकिन हमारे पास जो available options है उसमें 104 यह हो सकता है 109 इसलिए नहीं हो सकता है कि 109 उस वक्त होता है जब कोई loan pair ना हो और जब loan pair आता है तो यह हम पढ़ चुके हैं कि loan pair bond pair repulsion ज्यादा होने की वज़ा से bond angle reduce होता है अब bond angle reduce होके कितना हो जाएगा यह find out करने के लिए जो है वो definitely जो है वो हमने तो assume किया था 107 का लेकिन इस शुद भी less than 109 वो जो closest value 109 से है वो 104 इस फॉर्टी फाइव क्वेस्टन नंबर फॉर्टी फाइव में तीनों स्टेट्मेंट ठीक हैं तीसरे स्टेट्मेंट आपकी समझ में अभी नहीं आएगा जब आप Elkin पढ़ लेंगे तो समझ में आ जाएगा इसलिए इसको आप छोड़ अबर शिए इसको ने ज़िए इसको नमर फोर्टीन एक पिपटूगा हूस वाले पैले एंसी क्यूं नहीं ऐगें अजिए खेंट्ट्यून और नहीं को इस्तिन नहीं को आप इसकेंगी आप इस्केंगें तो तोड़ दीजे और गेनिक बार यह दो नहीं नहीं अभी आप कॉंसे कॉंसे क्वेस्टिन कर रहे हैं कॉंसा कह रहे हैं मुझे 14 सरे में से कुछ 54-55 भी देखने हैं एक मिनट पर रेजर इंकाम मामला देख लेते हैं Question No. 14 The bonding hydrazine similar to that in ammonia showing your outer shell electron only by drawing dot and cross diagram of ammonia molecules 14 14 14 14 The boiling point of these two compounds are given below Suggest an explanation for the following the close similarity of the boiling point of the two compounds Number of electrons count कियें आपने दोनों के आप करें calculate 9 and 9 18 और दूसरे में भी 18 हैं दोनों molecule में number of electrons same हैं boiling point की similarity same होने का मतलब यह है कि दोनों में जब number of electrons same है तो वेंडरवाल forces की strength भी almost same होंगी इसलिए दोनों के boiling point nearest to each other है So number of electrons से हम लोग पता जो रहें के वेंडरवाल forces सेम है जी इसलिए boiling point nearest है same तो नहीं है लेकिन nearest है और त्यूकिके number of electrons के बढ़ने से आपको पता है के वेंडरवाल forces की strength बढ़ती है इस slightly higher boiling point of CH3F इसलिए है के अलांग वेंडरवाल forces CH3F के अंदर जो है वो permanent dipole dipole attraction भी होगी जो के जी जी बोली उपर वाले molecule में नहीं होगी सबीक समचा दींगा वो diagram बनाकर किस तरीके से permanent dipole नहीं मुझे diagram बनाने की ज़रोत नहीं है सिंपली आपको नजर आ रहा है carbon fluorine का bond है तो permanent dipole नहीं होगा गया यह diagram मैंने class के lecture के दौरान बनाई है partial positive partial negative के वाज़से जी जी permanent dipole होता ही वहीं पर है जहांपर difference of electronegativity हो मैंने permanent dipole आप भी class में share करवाई क्लास में discuss कि हैं permanent dipole क्लियर हो ही जाप क्लियर हो ही जाप ठीक है और कोई problem इसमें इसके parts में इसमें आपने किसी बच्छे नवी 24 का है 24 देख लेते हैं फिर अगर कोई और है तो hydrogen bonding molecule of methanol and molecule of liquid y 54 55 मेरे पास इस booklet में नहीं है के valence shell में होते हैं पांच electron पांच में से पांच में से जो है वो तीन electron तो तीन bond बना रहे हैं इसका मतलब है कि एक अदद loan pair यहां मौझूद होगा तो यह example है two bond pair and one loan pair की और two bond pair and one loan pair का मतलब यह है कि इसका bond angle 120 से कम होना चाहिए तो 120 से कम जो है वो 104 डिगरी है क्यूंके loan pair की वज़ा से bond angle जो है वो reduce होते हैं तो यह loan pair की वज़ा से bond angle वैसे three bond pair पे bond angle 120 होता है लेकिन यहां पर bond angle reduce होके 104 हो जाएगा 109 भी तो हो सकते है अचा 109 भी यहां ठीक है closest 109 है फिर ठीक है जो 120 के closest है वो हमारा correct answer होगा जो कम होकर closest है बिल्कुल सही है पीचे ते सब C दिया हुआ है जी पीचे C दिया हुआ गलत दिया हुआ है यह marking scheme में भी इसकी original marking scheme में भी गलत answer दिया हुआ है लेकिन बारहल यह इसका correct answer भी है हम जब logic पढ़ते हैं के bond angle reduce होता है due to the presence of loan pair तो फिर ultimately जो है वो angular होगा shape और bond angle जो होगा वो less than 120 होगा अब वो less than 120 में जो भी nearest value है वो हमारा correct answer है sir यह question number 12 में homolytic fission के बारे में काया है यह वा भी organic पढ़ेंगे है ठीक sir next 47 है कि वस 47 जो है वो क्या कह रहा है वही the compound CH3 taking thrice N ALCl3 in a simple molecular structure system about the correct hydrogen bond aluminium bond around with a planer the molecule contain coordinate and covalent bonding मैं क्या इशू क्या रहा है पहले मुझे यह बता हो इसका correct answer D है the molecule contain coordinate and covalent bonding इसकी वज़ाई यह है कि aluminium की valence shell में जो तीन electron है वो तीन किलोरीन के साथ share करते हैं तो इसका valence shell complete नहीं होता यह nitrogen के lone pair के साथ covalent bond या coordinate covalent bond बनाता है इसलिए यह correct answer यह correct answer है कि the molecule contains coordinate and covalent bonding sir coordinate का मतलब क्या हुआ coordinate bonding कहुंसी होती है creative covalent bonding say theory में question number 16 theory में question number 16 part 1 पीछे पीछे सार यह question number 16 आ गया इसमें sulfur atom पे पीछे लिखा पर दो lone pair होंगे sir but उसके aftermost electron में 6 होते है और 2 nitrogen के साथ मिलके 3-3 share कर लेगा तो कोई lone pair नहीं बज़ेगा sir क्या कह रहे हो number of lone pair of electron around nitrogen atom and a sulfur atom in S4 N4 तो तुम क्या कह रहा हो क्या होगा यह sulfur atom में aftermost shell में इसके छे होते हैं न 6 electron जी दो unpaired होते हैं लेकिन जब यह 2 nitrogen के साथ bonding करेगा तो 3-3 share कर देगा nitrogen के aftermost 3-3 कैसे share करेगा अचा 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 सही अचा अचा सही अचा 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 नहीं जी 26 भी में बता तुमना यह बुक मेरे पास पुरानी पिछले साल वाली है तो यह updated मैंने इसमें नहीं डाली भी मैं इसको चेंज करता हूँ अपडेटेट डालता हूँ अब फिर मुझे बताईएगा इसमें वो question नहीं है नहीं वो question नहीं है इसमें आप ग्रूप पे शेयर कर दीजेगा मैं इसको देख लूँगा ठीक है? ओगे sir राई जी अब अगर कोई आपका question है तो पूछ दीजे otherwise इंशालला इसको हम अगली class में continue करेंगे